हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ दीपाश्री और आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ mango ice cream. तो mango ice cream के लिए हमने लिया है ढाई सौ एम एल दूध, एक कप है, और यहाँ हमने आधा कप चीनी लिए हैं और यहाँ हमने तीन से चार चम्मच मैदा ली है और ये हमने लगभग दो दिन का मलाई जमा करके रखी है और एक आम का पल्प हमने निकाल लिया है। तो इस ice cream में जो हमें जो भी इंग्रेडिएंट्स लगेगी वो घर में आसानी से मिल जाएगी। तो यहाँ हमने गैस पे कढ़ाई चढ़ा दिया है और अब इसमें हम दूध डाल देते हैं। एक कप दूध हमने जो ली है उसमें से हम थोड़ी सी बचा कर रख लेंगे और ये जो बची हुई दूध है इसमें हम मैदा को अच्छी तरह से मिला लेंगे चम्मच से। तो चम्मच से हम मिला लेने के बाद ये देखिए दूध हमारी खौल जब जाएगी, उबल जाएगी अच्छी तरह से। तो अब इसमें हम मैदा का जो मिश्रण तैयार किया है उसे हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और इसे हम चलाते रहेंगे। इसमें गुठली हम नहीं आने देंगे। अगर गुठली आ भी जाएगी तो कोई दिक्कत नहीं है। तो इसमें थोड़ा-थोड़ा करके हम इसे मिला लेते हैं। अब जो बची हुई हमने सारी डाल दिए हैं और इसे भी हम अच्छी तरह से मिला लेते हैं और लगभग इसे दो मिनट तक हम पकाएंगे। दो मिनट तक पकाने के बाद अब आप देख सकते हैं ये गाढ़ी हो चुकी है। तो अब इसमें हम चीनी डाल देंगे। चीनी डालने के बाद भी हम चीनी को अच्छी तरह से इसमें मिलने देंगे। तो आप देख सकते हैं मेरा मिश्रण बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है। इसमें मैदा का जो भी कच्चापन होगा सो ख़त्म हो जाएगा और आपको ये खाने में पता भी नहीं चलेगा कि इसमें मैदा से बना हुआ ice cream है। तो अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ठंडा होने के बाद अब सारी मिश्रण को हम मिक्सी जार में डालेंगे।
तो मिश्रण को डालने के बाद अब इसमें हम आम का जो पल्प निकाला है उसे भी हम डाल देते हैं। और ये जो हमने मलाई रखी है दूध से निकाल करके दो दिन की, उसे भी हम डाल देंगे। और इन सारी सामग्री को हम दो मिनट तक ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए, दो मिनट तक हमने इसे ग्राइंड कर लिया है। तो अब इसे हम एक कंटेनर में डाल देंगे। और इसे हम दो से तीन बार इसे हम टैप कर लेंगे ताकि इसमें कोई भी एयर बबल्स ना बने। और एक प्लास्टिक सीट से इसे हम ढक लेंगे और इसका ढक्कन हम बंद कर देंगे। प्लास्टिक सीट आप कोई भी ले सकते हो। हमने ये सब्ज़ी आती है मार्केट से, वही थैली हमने उपयोग में लिया है। तो इसे हम तीन से चार घंटे तक सेमी सेट होने के लिए छोड़ देंगे, फ्रीज़र में डाल देंगे। तो तीन से चार घंटे के बाद अब आप देख सकते हैं कि हमारी ice cream सेट हो गई हुई है। तो इसे हम चम्मच से निकाल करके फिर से इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए, चम्मच से हम इस तरह से इसे निकाल लेंगे सारे ice cream को। और सभी को हम मिक्सी जार में डाल देंगे। मिक्सी जार में डालने के बाद इसे फिर से हमने दो मिनट तक ग्राइंड किया है। और अब हम उसी कंटेनर में इसे डाल देंगे। और फिर से इसे हमने टैप करके प्लास्टिक शीट से ढक करके और ढक्कन बंद करके और लगभग इसे हम आठ घंटा तक फ्रीज़र में डालेंगे। आप चाहे तो इसे पूरी रात भी इसे आप फ्रीज़र में डाल सकते हो। तो यहाँ हमने भी इसे पूरी रात के लिए डाल दिया है। तो अब आप देख सकते हैं आठ घंटे के बाद ये इस तरह से दिख रही है, अच्छी तरह से सेट हो चुकी है। तो अब इसे हम पलट लेते हैं। तो हम थोड़ा हाथों से इसे प्रेस करेंगे और इसे हम पलट लेंगे, थोड़ा सा टैप करेंगे। तो आप देख सकते हैं ये किस तरह से निकल चुकी है, पूरा शेप इसका आ गया है। और ये देखिए कितना क्रीमी टेक्सचर भी इसका आ रहा है।
तो अब इस पे हम थोड़ी सी सजावट कर देते हैं। तो यहाँ मेरे पास स्प्रिंकल्स है, उसी से हम सजा दे रहे हैं। और अब आपको हम काट करके दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को हमारी ये वीडियो कैसी लगी ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिएगा और आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा। तो मिलते हैं हम अगले और भी अच्छी अच्छी वीडियो में। तब तक के लिए बाय, thank you.